जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, अनंतम अनंतम शुक्राना गुरुजी। गुरुपा आपको आपकी बेटी की ओर से ढेर सारा प्यार और कोटि कोटि प्रणाम। जय गुरुजी संगत जी, मेरे पूरे गुरु परिवार को मेरी ओर से ढेर सारा प्यार और कोटि कोटि प्रणाम। गुरुपा मैं आज का आज आपका शुक्राना सत्संग जो शेयर कर रही हूँ वो कल ही हुआ है और बहुत ही फ्लक्चुएशंस हो गई थी मेरी फीलिंग्स को लेकर, तो उसके लिए आपको सॉरी कहना है और ये शुक्राना सत्संग शेयर करना है। तो संगत जी मैं स्टार्ट करती हूँ मंत्र जाप से। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। संगत जी कुछ दिन पहले नवरात्रि का जो ओकेजन चल रहा था उसमें डांडिया फेस्टिवल चल रहा था एंड uh, मैं गई एक फेस्टिवल में एंड उसके बाद फिर मम्मा भी गई किसी एक, एक और फेस्टिवल में, मतलब वो अलग से गई थी। एंड वहाँ क्या हुआ कि मतलब वो जॉब करती हैं एंड टीचर्स का स्टाफ है तो वो सारी टीचर्स गई थी और बहुत सारी वीडियोस वगैरह वहाँ पे बनी हुई थी। वो लोग घर आए तो बहुत सारी वीडियोस जैसे सब शेयर करते हैं ऐसी शेयर हो रही थी। एंड मम्मा ने मुझे बोला कि मेरी वीडियो भी बना देना, तो मैंने बोला ठीक है मैं बना दूँगी, आप कलेक्ट कर लो सारी। और उसके बाद फिर इनकी जो प्रिंसिपल मैम थी उन्होंने एक वीडियो पर्सनल बोली होगी I think किसी मैम को कि मेरी वीडियो बना दीजिए या कुछ। तो जैसे होता है कि हम व्हाट्सएप ग्रुप में कोई चीज़ शेयर करते हैं तो अक्सर हम यही सोचते हैं कि अगर वो ग्रुप में शेयर किया गया है तो वो ग्रुप का आ, मतलब ग्रुप के हर मेंबर के लिए इम्पोर्टेंट है। तो ऐसे ही आ, मैंने मम्मा के फ़ोन में देख लिया था, तो मतलब ऐसे ख्याल आया कि मम्मा तो इसमें है ही नहीं। एंड मम्मा को भी लगा कि अरे हाँ मैं तो हूँ ही नहीं। तो उन्होंने कहा कि इन्होंने मुझे क्यों कट करा, because उससे पहले कुछ चीज़ें ऐसी हो गई थी कि नेम में चेंजेस किए थे, जैसे कोई भी स्कूल की कोई चीज़ें होती हैं गैदरिंग वगैरह या कोई फंक्शन होता है तो उसमें जैसे टीचर्स के नाम आते हैं तो उसमें उनका नाम चेंज किया था। और एक एक ऐसा फेस्ट हुआ था जिसमें उनको मतलब उनका नाम था ही नहीं, ऐसा कुछ था। तो उन्हें लगा कि, और एक बीच में कुछ एक, एक और फंक्शन हुआ था तो उसमें उनका वीडियो नहीं था, तो उन्हें ऐसा डाउट होने लगा कि हर बार मुझे स्किप क्यों कर देते हैं। तो मैंने कहा अगर तुम्हें ऐसा डाउट हो रहा है तो तुम एक बार पूछ लो नॉर्मल। तो इन्होंने कहा ठीक है मैं पूछ लेती हूँ। तो मम्मा ने बोला, वहाँ पे message कर दिया कि अरे इस वीडियो में तो मैं हुई नहीं। एंड जिसको भेजा था वो स्टाफ की एक मैम थी, तो मैम उनका message आने से पहले जो प्रिंसिपल मैम थी उनका message आ गया कि मैम को एक बार डांडिया और करवा दो। जहाँ तक मेरी मैंने मैं जितना जानती हूँ मम्मा सीनियर मोस्ट टीचर हैं अपने स्कूल में और प्रिंसिपल मैम भी एज में छोटी हैं।
तो मुझे बड़ा, मुझे भी ऑकवर्ड लगा कि आप चाहे किसी भी पद में पहुंच जाइए जाइए बट आपके अंदर अगर एडिकेट्स नहीं है किसी से बात करने की तो आप प्लीज़ इसे ना कहें। मुझे थोड़ा फील हुआ। एंड उसके बाद फिर मैंने कहा चलो छोड़ो मम्मा, let go करो, it's okay, कोई फ़र्क नहीं पड़ता इन चीज़ों से। क्योंकि मैंने एक चीज़ सीखी है यहाँ गुरु संगत में कि जब भी कोई आपके लिए नेगेटिव बोल रहा होता है तो आप शांत हो जाइए, आप रिस्पॉन्ड मत कीजिए, क्योंकि वो जो नेगेटिव इंसान जो नेगेटिविटी आपकी ओर फेंक रहा है उससे तो लग रहा है कि वो बोल रहा है हमें, तो हमें इरिटेट नहीं होना है, क्योंकि वो एक ऐसी प्रोसीजर होती है जब हमें guruji कहते हैं कि वो आपकी नेगेटिविटी खींच रहा है, तो उसे आप चुप होके सुन लीजिए, आप उस पर रिएक्ट मत कीजिए, एक कर्मा का दोबारा से साइकिल डेवलप मत कीजिए। तो मैं ये समझती थी, तो मैंने बोला छोड़ो, अपना आप रहता है। बट फिर उसके बाद उनकी मैम, जो दूसरी मैम थी, उन्होंने बहुत सारी वीडियोस की मतलब डिटेल्स बताई कि मैम ऐसा ऐसा था इसलिए मैंने ऐसे ऐसे पे वीडियो बनाई है। तो मैंने कहा I think ये पर्सनल होगी। तो फिर मम्मा ने रिस्पॉन्ड किया कि अच्छा कोई बात कोई बात नहीं, पर्सनल वीडियो होगी तो कोई बात नहीं। तो फिर उनका फिर से message आ गया कि मैम आप अदरवाइज़ मत लीजिए, ये वो ब्ला ब्ला ब्ला, बहुत सारी चीज़ें ऐसी होने लगी कि ऐसा लगने लगा कि जैसे मम्मा सोच रही हैं कि ये मेरे लिए अच्छा नहीं है, लाइक that. तो मैंने कहा कोई बात नहीं, इग्नोर करो आप। उसके बाद फिर मम्मा को बहुत अजीब लगा कि मतलब इस तरीके से बिहेवियर कर रहे हैं। एंड दो टीचर्स ऐसे थे जो हंस रहे थे प्रिंसिपल मैम की बातों पर। तो जब मैंने वो message देखे तो मुझे भी बड़ा ऑकवर्ड लगा कि मतलब ठीक है चलो मस्ती मजाक एक तरफ है, बट इस तरीके से अच्छा नहीं लगता आप किसी को भी अगर बोलें, क्योंकि संगत जी मैंने जितना सीखा है उसमें तो मैंने यही सीखा कि किसी का मजाक नहीं उड़ाना चाहिए बिना बात के। बट ठीक है, मैंने कहा इग्नोर करो। बट मम्मा वही उस उस मोड में आ, आने लग गई थी धीरे धीरे। तो मैं उन्हें बोल रही थी प्लीज़ कीप, मतलब शांत हो जाइए, आप शांत हो जाइए। और फिर उसके बाद उन्होंने बोला तुम्हें, मैंने कहा मैं बना दूंगी आपके लिए वीडियो, ये तो नॉर्मल सी वीडियो। उन्होंने कहा नहीं, मैं वीडियो उस बारे में बात नहीं कर रही उस वीडियो की, मैं इस बारे में बात कर रही हूँ कि अगर ये यूट्यूब पे जाती है या स्कूल के ग्रुप में जाती है, मतलब जैसे यूट्यूब चैनल चलते हैं हर स्कूल्स के, तो अगर वहाँ पे जाएंगी तो उसमें तो फिर से मुझे अगर ये लोग इन्वॉल्व नहीं करेंगे तो ये अच्छी बात नहीं है ना। हर हर एम्प्लॉय को उसकी इम्पोर्टेंस देना ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि आप अगर किसी भी फंक्शन में जा रहे हैं या कुछ भी चीज़ें करते हो हर किसी की वैल्यू होती है। तो मैंने कहा हाँ ठीक है कोई बात नहीं, नहीं डाल रहे तो कोई बात नहीं, चलो तुमने पूछ लिया, अपना डाउट क्लियर कर लिया, और इनके कहने और ना कहने से आपकी इमेज या आपकी पोजीशन में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, कोई बात नहीं, छोड़ दो, वो दिखावे वाले लोग हैं, आप उन पर इतना ध्यान मत दो। बट मैं उन्हें समझा रही थी, बट ना जाने क्यों ऐसा हुआ कि अंदर ही अंदर मेरे शायद वो नेगेटिव थॉट बनने लग गए थे।
और फिर मैं सो गई। और संगत जी मैं रोज़ अमृत वेला करती हूँ, आज उठी भी थी बट पता नहीं क्या हुआ, ऐसा लगा जैसे किसी ने दबा दिया, बोला कि नहीं उठना है नहीं उठना, और पता नहीं मैं नहीं उठी, कोई फील ही नहीं आया। संगत जी जैसे रोज़ आता है कि गुरुजी से मिलना है, बातें करनी है, सुबह उठना है, उनसे उनसे पाठ करने हैं, तो पता नहीं कुछ नहीं हुआ। और मैं जब उठी सुबह थोड़ा लेट हो गई थी और मैं मेरे को मेरा मूड बहुत ख़राब होने लग गया था, पता नहीं क्यों अंदर ही अंदर। और फिर उसके बाद मैंने मैं फ्रेश वगैरह हुई और फिर मैंने बोला कि मैंने तो तुम्हारी वीडियो लगा बनाई दी थी तो तुम उसे लगाओ। तो पता है उनकी मैम का, संगत जी उनकी मैम का सुबह message आया कि प्लीज़ सेंड। उन्होंने दो स्टेटस लगाए होंगे, वो बहुत ही बड़ी वीडियो बन गई थी, क्योंकि मैं अक्सर ऐसा करती हूँ कि हर मेंबर को वैल्यू देने के साथ साथ सभी की वीडियो बनाती हूँ। ऐसा नहीं कि जिसकी जो क्वालिटीज़ अच्छी हैं या जिसकी जो अच्छी वीडियो आई है उसको कैप्चर करके एक प्रॉपर वीडियो बनाई थी, तो वो दो ही लगा पाई स्टेटस पे, क्योंकि वो पूरी नहीं लग पाती। तो उन्होंने लगाई होंगी, तो सुबह सुबह उनकी प्रिंसिपल मैम का message आ गया कि प्लीज़ सेंड। तो उन्होंने मुझे बोला और पता नहीं क्यों गलती से, सॉरी गुरुपा मुझे नहीं कहना चाहिए, पर पता नहीं मेरे मुंह से क्यों निकल गया कि शुरू हो गया इनका फिर से भिखारी बन के पूछना, क्योंकि मैंने वो चीज़ देखी है उनमें कि काम कोई और करता है और नाम उनका होता है, वो नाम खुद लेती हैं, क्रेडिट खुद खाती हैं। बट जो टीचर, कोई टीचर की बात करे या किसी भी चीज़ की बात करे, बट क्रेडिट वो उन्हें नहीं देती जो मेहनत करता है। क्रेडिट वो खुद लेने की कोशिश करती हैं, चाहे आप किसी भी पोजीशन पे क्यों ना हो, बट ये अच्छी बात नहीं होती। तो फिर मैंने बोला, मैं, मैं मेरे मुंह से पता नहीं क्यों निकल गया, जबकि मैं ऐसे वर्ड यूज़ नहीं करती। मैंने कहा फिर शुरू हो गया इनका सुबह सुबह भिखारी बन के आपसे लेने का। मैंने कहा बिल्कुल मत देना आप इन्हें, क्योंकि मैंने आपके लिए बनाई है। और इससे कुछ टाइम पहले भी मैंने एक वीडियो मम्मा के लिए बनाई थी, वो वीडियो इन्होंने शेयर कर दी एंड इनकी किसी टीचर ने चोरी करके, वह चोरी कहूँ या क्या कहूँ, बिना पूछे वो अपने उसमें डाल दी। और मुझे बड़ा फील हुआ कि मैं आपके लिए बनाती हूँ और आप हर टीचर को जाके दे देते हो, वो दिखाते हैं और फिर वो बोलते हैं कि उन्होंने बनाया है, मैं काम मैं करती हूँ और मलाई कोई और लेके जाता है। इस चीज़ से मुझे बड़ा फील हुआ। मैंने कहा मैं अब मैं आज तक तो मैंने बर्दाश्त कर लिया, और संगत जी ये मेरे साथ आज नहीं बहुत पहले से हो रहा है। मैंने बोला मैं आपको अच्छा मानती हूँ, इसका मतलब ये नहीं है कि आप हर किसी को बांटती फिरो, मैंने आपके लिए बनाया, आप नहीं दोगे इस बार, और बोल दो सॉरी मैडम I can't. पता नहीं मैं इतना अग्रेसिव मोड में आने लग गई थी सुबह सुबह, और मैं अंदर से ये भी जान रही थी कि मैं बहुत गलत कर रही हूँ, क्योंकि ये चीज़ें अगर हमारे अंदर भर गई, काम क्रोध लोभ मोह ये सब अहंकार जैसी चीज़ें, तो guruji वापस मेरे हृदय में जो बसे हैं वो चले जाएंगे, और अगर ये रह गया तो मैं guruji से फिर कनेक्टिविटी नहीं बनाऊंगी। और guruji मुझे बहुत मुश्किल से मिले हैं, तो ये फील ये भी था, ये भी थॉट चल रहा था। और मैं एकदम से नहाने के बाद जब मैं मंदिर में गई, मैंने कहा guruji सबसे पहले तो सॉरी कि मैं आज बहुत लेट हो गई, मुझे बहुत दुख है इस चीज़ का कि मैं आज नहीं कर पाई, मेरा अमृत वेला फिर छूट गया, मतलब जो कंटिन्यूटी में मैं चाह रही थी वो छूट गया, उसके लिए मुझे माफ़ करिए प्लीज़। तो फिर अंदर से आवाज़ आई मैं माफ़ करूँगा, तू उससे माफ़ कर दे जो उल्टी सीधी बातें जो चल रही हैं कल से।
तो मैंने बोला कि हाँ सही बोला आपने कि मुझे नहीं करना, मुझे गुस्सा नहीं करना उनको लेके, कोई बात नहीं, अगर वो नेगेटिव हैं तो हमें नेगेटिव नहीं बनना है, अगर वो चाह रही हैं लेना तो कोई बात नहीं, मैं उन्हें दे दूँगी। <laughs> तो मैं खुद शांत हो गई। और बस संगत जी आप यकीन मानेंगे, मतलब पाँच से दस सेकंड के अंदर मेरा मूड एकदम चेंज, एकदम चेंज। और फिर सारे थॉट आने लगे कि महादेव की भक्त है तू, महादेव ने देना सीखा है, लेना नहीं सीखा। अपना हाथ हमेशा देने के लिए तुम्हें बनाया है, तुम मेरे गण हो, तुम्हें धरती पर इसलिए भेजा है ताकि ये दुनिया स्टेबलाइज हो सके। तुम तुम यहाँ देने के लिए इसलिए भेजा हुआ है ताकि तुम्हारे अंदर एक कैपेसिटी कि तुम दे सको। तुम्हें भीख मांगने वाली कंडीशन में नहीं रखा है, तुम्हें देने की नियति बना के भेजा है कि तुम यहाँ लोगों को दे सको। तुम्हारे अंदर वो कैपेसिटी है कि तुम लोगों का पूरा कर सकते हो। तुम वो नहीं हो तो दूसरे का छीन के खाता है। तो मेरे को हर चीज़ रिमाइंड होती रही, हर चीज़ गुरु जी की बातें याद आती रही, शिव की, शिव जी की बातें याद आती रही कि वो देने वाले हैं। याद है कि वो खुद पत्थरों पे एक सॉन्ग भी है संगत जी, याद तो नहीं आ रहा, बट वो था कि जो खुद पत्थर की शिला पे बैठते हैं, लेकिन उन्होंने जो रावण उनका भक्त था उसको सोने की लंका दे रखी थी अपने भक्त को। वो क्या कुछ नहीं कर सकते अपने लिए, लेकिन वो फिर भी वैरागी रूप में रहते हैं ताकि उनके अंदर कभी ये चीज़ें बैठे ना, काम क्रोध मोह लोभ अलंकार जैसी चीज़ें उनकी उनको असर ना कर पाएँ। वो चाहे तो बहुत कुछ कर सकते हैं, लेकिन फिर भी वो पत्थर की शिला पे बैठते हैं। वो कोई राजा महाराजाओं जैसे कपड़े नहीं पहनते, ऐसा जीवन यापन नहीं करते अपना, इतनी विलासिताओं में अपना जीवन नहीं जीते। तो फिर तुम क्यों इतना वो कर रहे हो, तुम्हें देने वाला बनाया है। और फिर मुझे लगा कि गुरुजी ने ये एक्चुअली में हमें बहुत कैपेबल बना रखा है और ये क्रिएटिविटी है तेरी, तो तू दे दे, लेकिन थोड़ा रुक के देना। तो <laughs> मुझे लगा कि ठीक है, आ, वो आ, क्योंकि मैं एक अपनी मम्मा की माया में थोड़ा फंस गई थी कहूँ, या मतलब फील होने लग गया था, क्योंकि मैं अपनी मम्मा से बहुत अटैच हूँ और कोई मेरे अपने के लिए कहे तो लगता है। तो मैंने बोला कि ठीक है कोई बात नहीं, इसका मतलब गुरुजी आपने वो जो बहुत ही ओवर नेगेटिव पर्सन है जो मम्मा की लाइफ में आई हैं अभी कुछ टाइम पहले ही, तो आपने उनको इसीलिए भेजा है ताकि हमारे कर्मा क्लीन हो सकें। तो क्योंकि होता है संगत जी, जब गुरुजी हमारा टेस्ट ले रहे होते हैं तो हम पास फेल भी कर रहे होते हैं और बहुत अच्छे से हमारा टेस्ट लेते हैं। तो मैंने बोला आपने इतना नेगेटिव इसीलिए भेजा है पर्सन को ताकि वो हमारी नेगेटिविटी को ग्रैब कर सके और हम हमें इफेक्ट नहीं ना ना होए हम। तो एकदम से आंसर आया हाँ। तो मुझे लगा कि शुक्राना गुरुपा, आपने मेरे को नॉर्मल कर दिया, क्योंकि अगर मुझे नॉर्मल नहीं करते आप तो मैं फिर आपसे दूर हो जाती हूँ और मैं बहुत मुश्किल से आपको पाया है, आप मेरी ज़िंदगी में आए हैं और मैं इस ब्लेसिंग को नहीं छोड़ सकती, इसलिए वो अगर मेरे को कुछ भी कहेगी और तो मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए। मैं वादा करती हूँ, फिर से वादा करती हूँ, फिर से प्रॉमिस करती हूँ कि सॉरी मैं भूल गई, और मैंने इतना सॉरी बोला, इतना सॉरी बोला गुरुजी के आगे, मैं आपको बता नहीं सकती। और फिर एक ख्याल और आया कि मेरे एक बहुत ही इम्पोर्टेंट अरदास लग गई। अगर वो अरदास कबूल नहीं करेंगे guruji, मुझसे गुस्सा हो जाएंगे तो फिर मैं नहीं रह पाऊँगी। तो इसलिए guruji का मैं शुक्राना करती हूँ कि उन्होंने मुझे फिर से थामा है, उसके लिए अनंतम अनंतम शुक्राना गुरुपा। वो अग्रेसिव मोड जो मैंने इतने जब से मैं आपसे जुड़ी हूँ वो इतना एक्सट्रीम होने लग गया था कि मुझे लगा कि शायद मैं अंदर से अंदर से फट जाते हैं, जैसे जैसे वोल्केनो फट जाता है, ऐसा गुस्सा आने लग गया था। और आज बहुत टाइम बाद एहसास हुआ कि गुस्सा कैसा होता है, और सच में मैं उस माहौल में रह नहीं पा रही थी। तो मैं एक फटाफट से guruji के पास गई, उनसे सॉरी बोला एंड guruji ने मुझे शांत करा। तो शुक्राना गुरुपा, आपका अनंतम अनंतम शुक्राना है। कोई आए कोई जाए कोई कुछ भी कहे, मैं एक चीज़ ज़रूर सीख चुकी हूँ कि आपने हमें देने वाला बनाया है, देने वाले की कैटेगरी में रखा है, क्योंकि हम जैसों की वजह से आपने जो अपने गण बिठाए हैं, हमें हमें यहाँ बिठाया है इस धरती पर। तो अगर हम रहेंगे तभी ये दुनिया <laughs> स्टेबलाइज होगी। ये चीज़ें जो आपने थॉट में दी हैं उसके लिए अनंतम अनंतम शुक्राना है गुरुपा, अनंतम अनंतम शुक्राना। ये बहुत बड़ी ब्लेसिंग है। चीज़ें बहुत छोटी हैं, समझने में बहुत बड़ी हैं, बहुत बड़ी। तो शुक्राना गुरुपा, आपका अनंतम अनंतम शुक्राना। मैं माफ़ी मांगती हूँ आपसे तहे दिल से, मैं कभी गुस्सा नहीं होंगी। मैं जानती हूँ आपने मुझे बहुत समझाने वाला बच्चा बना रखा है, तो मैं यूँ ही काम होके आ, किसी को समझा तो ज़रूर पाऊँगी, लेकिन प्लीज़ एक दुआ मांगती हूँ आपसे कि प्लीज़ उनकी जो थॉट है वो मेरे तक ना आ पाए, क्योंकि मैं सहन नहीं कर पा रही शायद उस चीज़ को। बाकी जैसे आप मुझे ब्लेस करते हैं वैसे ही आप मेरे पूरे गुरु परिवार को ब्लेस कीजिए, सभी के साथ रहिए। और अनंतम अनंतम शुक्राना गुरुपा, प्लीज़ छोड़ के मत जाइएगा। मैं आपसे सच में <laughs> घुटने टेक कर, मत्था टेक कर आपसे माफ़ी मांगती हूँ। मैं आज के बाद फिर से गुस्सा कभी नहीं करूँगी। ये गुस्सा जो मुझे अभी आया है बहुत बुरा था, मैं इस चीज़ को छोड़ूंगी तभी आप मेरे साथ रहेंगे। <laughs> तो I promise you, please मुझे थाम लीजिएगा, मेरे साथ रहिएगा। अनंतम अनंतम शुक्राना गुरुपा। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, जय गुरुजी। संगत जी, संगत जी आपको भी गुरु पर ढेर सारी ब्लेसिंग्स दें, ढेर सारा आशीर्वाद दें। मेरे पूरे गुरु परिवार को जो सत्संग सुन रही हैं, जो शेयर कर रहे हैं, उन सभी पर अपनी कृपा बनाए रखें गुरुजी। जय गुरुजी।